हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग मनोविज्ञान में जांच की विधियों के अंतर्गत कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देखेंगे, जिसमें पहला है, मनोविज्ञान की सबसे प्राचीन विधि कौन सी है? तो ऑप्शन है ए प्रेक्षण यानी ऑब्जर्वेशन, बी अंतर्निरीक्षण यानी इंट्रोस्पेक्शन, सी साक्षात्कार यानी इंटरव्यू और डी मनोविश्लेषण यानी साइको एनालिसिस। तो इसका आंसर होगा कि मनोविज्ञान की सबसे प्राचीन विधि अंतर्निरीक्षण यानी इंट्रोस्पेक्शन मेथड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस विधि के उपयोग के कारण मनोविज्ञान को विज्ञान कहा जाता है? ए अंतर्निरीक्षण, बी प्रेक्षण, सी मनोविश्लेषण, डी प्रयोगात्मक। तो इसका आंसर होगा डी प्रयोगात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन, नियंत्रित दशाओं के अंतर्गत चरों के पारस्परिक संबंधों एवं प्रभावों के अध्ययन को क्या कहते हैं? ए परीक्षण, बी प्रयोग, सी प्रेक्षण, डी अंतर्निरीक्षण। तो इसका आंसर होगा बी प्रेक्षण। मनो नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोविज्ञान में अंतर्निरीक्षण विधि का प्रारंभ किसने किया? A Freud, B Watson, C Wundt, D Titchener. तो इसका आंसर होगा सी वुंट। तो मनोविज्ञान में अंतर्निरीक्षण का प्रयोग विलियम वुंट ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वाभाविक परिस्थितियों में घटित व्यवहार का अवलोकन तथा आलेखन, आलेखन मतलब रिकॉर्डिंग क्या है? तो ऑप्शन है ए प्रयोग, बी अंतर्निरीक्षण, सी प्रेक्षण, डी परीक्षण। तो इसका आंसर होगा सी प्रेक्षण यानी ऑब्जर्वेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपनी अनुभूतियों का स्वयं द्वारा अध्ययन क्या है? ऑप्शन है ए प्रेक्षण, बी अंतर्निरीक्षण, सी मनोविश्लेषण, डी प्रयोग। तो इसका आंसर होगा अंतर्निरीक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नांकित में से किस विधि में अनुभव करने वाला तथा प्रेक्षक दोनों की भूमिका में एक ही व्यक्ति होता है? ए वस्तुनिष्ठ प्रेक्षण विधि, बी अंतर्निरीक्षण विधि, सी प्रयोगात्मक विधि, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा बी अंतर्निरीक्षण विधि।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी विधि वस्तुओं पर प्रयोग नहीं की जा सकती है? ए प्रयोगात्मक, बी अंतर्निरीक्षण निरीक्षण विधि, सी प्रयोगात्मक विधि। आ, फिर से बत, ऑप्शन कहती हूँ। ए प्रयोगात्मक, बी अंतर्निरीक्षण, सी प्रेक्षण, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा अंतर्निरीक्षण। क्वेश्चन नंबर नाइन, युद्ध की दशाओं में सामाजिक व्यवहार अध्ययन के लिए मनोविज्ञान की किस विधि का उपयोग होता है? ए प्रयोग, बी अंतर्निरीक्षण, सी साक्षात्कार, डी प्रेक्षण। तो इसका आंसर होगा डी प्रेक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन अंतर्निरीक्षण का सबसे गंभीर दोष है? ए सीमित क्षेत्र, बी आत्मनिष्ठता, सी लचीलापन, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा बी आत्मनिष्ठता। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक विश्वसनीय विधि है? ए अंतर्निरीक्षण, बी प्रेक्षण, सी प्रयोगात्मक, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा सी प्रयोगात्मक विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्निरीक्षण का तात्पर्य है ए आत्मविश्लेषण यानी सेल्फ एनालिसिस, बी आत्मनिरीक्षण यानी सेल्फ ऑब्जर्वेशन, सी आत्ममूल्यांकन सेल्फ इवेल्युएशन, डी आत्म आलोचना सेल्फ क्रिटिसिज्म। तो इसका आंसर होगा बी आत्मनिरीक्षण सेल्फ ऑब्जर्वेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, वस्तुनिष्ठ प्रेक्षण विधि का प्रतिपादन निम्नांकित में से किसने किया? A Titchener, B Wundt, C Watson, D James. तो इसका आंसर होगा सी वाटसन। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी विधि हमें अत्यधिक परिशुद्धता के साथ मनोवैज्ञानिक तथ्यों एवं इसके संबंधों का वर्णन करने में समर्थ बनाता है? ए अंतर्निरीक्षण, बी प्रेक्षण, सी प्रयोगात्मक, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा सी प्रयोगात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव मानव चेतना के अंतर्निरीक्षणात्मक अध्ययन हेतु पुरागामी या पथ प्रदर्शक सर्वप्रथम कौन बना? A Pavlov, B Ebbinghaus, C Wundt, D William James. तो इसका आंसर होगा सी वुंट।
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रयोगात्मक विधि का प्रथम अवस्था निम्नांकित में से क्या है? ए परिकल्पना यानी हाइपोथेसिस, बी समस्या यानी प्रॉब्लम, सी नियंत्रण यानी कंट्रोल्ड, डी निष्कर्ष यानी कंक्लूजन। तो इसका आंसर होगा बी प्रॉब्लम यानी समस्या। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला कहाँ स्थापित हुई? ए दिल्ली विश्वविद्यालय, बी मद्रास विश्वविद्यालय, सी बनारस विश्वविद्यालय, डी कलकत्ता विश्वविद्यालय। तो इसका आंसर होगा डी कलकत्ता विश्वविद्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला किस ईस्वी में स्थापित हुई? ए 1966 में, बी 1902 में, सी 1816 में, डी 1916 में। तो इसका आंसर होगा डी 1916 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नियंत्रित दशाओं में प्रेक्षण ही प्रयोग है, यह कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? तो इसका इसका ऑप्शन है Woodworth, B Wundt, C Watson, D Garrett. तो इसका आंसर होगा डी गैरेट। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रयोगात्मक विधि में प्रयोगकर्ता जिसके व्यवहारों का मापन करता है उसे कहते हैं ए जनता यानी पीपल, बी उपकरण यानी एपरेटस, डी सी प्रयोज्य यानी सब्जेक्ट, डी उपर्युक्त सभी। तो इसका आंसर होगा सी प्रयोज्य यानी सब्जेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्निरीक्षण विधि द्वारा निम्नांकित में से किसका अध्ययन संभव है? ए मानसिक रोगी, बी बच्चों, सी वयस्कों, डी पशुओं। तो इसका आंसर होगा सी वयस्कों। नेक्स्ट क्वेश्चन, नियंत्रित वातावरण जहां उपकरणों के माध्यम से प्रयोग होता है उस स्थान को क्या कहते हैं? ए अतिथिशाला यानी गेस्ट हाउस, बी प्रयोगशाला यानी लेबोरेटरी, सी पाठशाला यानी स्कूल, डी शीतगृह गृह यानी कोल्ड स्टोर। तो इसका आंसर होगा बी प्रयोगशाला यानी लेबोरेटरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सहसंबंधात्मक विधि यानी कोरिलेशनल मेथड निम्नांकित में से किस कोटि की विधि है? ए प्रायोगिक विधि एक्सपेरिमेंटल मेथड, बी अप्रायोगिक विधि नॉन एक्सपेरिमेंटल मेथड, सी उपर्युक्त दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा बी अप्रायोगिक विधि, non experimental method. Next question, व्यक्ति इतिहास विधि यानी केस स्टडी मेथड को एक अन्य नाम से भी जाना जाता है। ए अंतर्निरीक्षण विधि, बी वस्तुनिष्ठ प्रेक्षण विधि, सी नैदानिक विधि, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा सी नैदानिक विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनगणना एक उदाहरण है। ए प्रेक्षण का, बी अंतर्निरीक्षण का, सी सर्वेक्षण का, डी उपर्युक्त में से किसी का भी नहीं। तो इसका आंसर होगा सी सर्वेक्षण का। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोवैज्ञानिक अध्ययन होते हैं। ए केवल प्रायोगिक होते हैं, प्रयोगात्मक होते हैं, बी केवल अप्रयोगात्मक होते हैं, सी प्रयोगात्मक या अप्रयोगात्मक दोनों होते हैं, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा सी प्रयोगात्मक या अप्रयोगात्मक दोनों होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चुनाव के दौरान मतदाताओं की राय जानना एक उदाहरण है। ए वस्तुनिष्ठ प्रेक्षण विधि का, बी अंतर्निरीक्षण विधि का, सी प्रयोगात्मक विधि का, डी सर्वेक्षण विधि का। तो इसका आंसर होगा डी सर्वेक्षण विधि का। नेक्स्ट क्वेश्चन, परीक्षार्थी को सामने बैठाकर बात करने की विधि क्या कही जाती है? ए अंतर्निरीक्षण विधि, बी प्रेक्षण विधि, सी साक्षात्कार विधि, डी व्यक्ति इतिहास विधि। तो इसका आंसर होगा सी साक्षात्कार विधि। ओके स्टूडेंट्स, आज के लिए बस इतना ही। अगले, अगला टॉपिक हम शुरू करेंगे नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, ओके, thank you.